22 वर्षों का विश्वास, दस हजार से ज्यादा डॉक्टर्स, गोल नेशंस लीडिंग इंस्टीट्यूट।
नमस्कार, City Post live के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं श्रीकांत प्रत्यूष। राजनीतिक गलियारे से एक बड़ी खबर आई है। जी हां, आरजेडी के बड़े कदावर नेता हैं Abdul Bari Siddiqui. Abdul Bari Siddiqui दरभंगा लोकसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं, आरजेडी के प्रत्याशी हैं और उन्होंने एक बड़ा ही विवादित बयान दे दिया है। Abdul Bari Siddiqui ने कहा है कि वो वन्दे मातरम नहीं बोल सकते, उनके समाज को, उनके लोगों को वन्दे मातरम बोलने में परेशानी है। वो भारत माता की जय बोल सकते हैं, भारत माता के जयकारे लगा सकते हैं, लेकिन वन्दे मातरम नहीं कह सकते। तो Abdul Bari Siddiqui के इस बयान के बाद राजनीति काफ़ी गर्मा गई है और बीजेपी जेडीयू ने जमकर निशाना साधा है। बीजेपी के प्रवक्ता निखिल आनंद ने कहा है कि अगर आप वन्दे मातरम नहीं कह सकते तो कठमुल्लावाद मुर्दाबाद के नारे लगाइए। यानी Abdul Bari Siddiqui बीजेपी के निशाने पर आ गए हैं। Abdul Bari Siddiqui काफ़ी संयमित नेता हैं, आज तक कभी विवाद में नहीं रहे, न उनका कभी कोई विवादित बयान आया है। लेकिन अब चुनाव है, चुनाव में कई रूप सामने नेताओं के आते रहते हैं और ऐसे में Abdul Bari Siddiqui ने ये बयान देकर कि वन्दे मातरम बोलने में उनके समाज को बहुत परेशानी है, क्योंकि एकेश, एकेश्वरवाद में उनका समाज विश्वास करता है और वो वन्दे मातरम नहीं कह सकता, भारत माता का जयकारा लगा सकता है। तो अब जेडीयू बीजेपी के निशाने पर आ गए हैं Abdul Bari Siddiqui. अब देखना यह है कि किस तरह से बीजेपी इस मामले को राजनीति में या चुनाव में भुनाती है, क्योंकि बीजेपी के नेता तो अब वन्दे मातरम को बड़ा मुद्दा बनाने की तैयारी में हैं और बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं दरभंगा से, उन्होंने भी इसको बहुत बड़ा चुनावी मुद्दा बनाने की कोशिश कर दी है और हर जगह अपने लोगों के बीच वो जाकर Abdul Bari Siddiqui के इस बयान को बता रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पर कुछ लोगों को जो चुनाव मैदान में हैं, चुनाव जीतना चाहते हैं, संसद पहुंचना चाहते हैं, उनको भारत माता से भी घृणा है, उनको भारत से परहेज है और वो वन्दे मातरम का नारा लगाने के लिए तैयार नहीं है। तो Abdul Bari Siddiqui के इस बयान को राजनीतिक रूप से तूल देने की कोशिश की जा रही है। अब देखिए ये मामला कहाँ जाकर ठहरता है और चुनाव में क्या गुल खिलाता है। आपको ये खबर अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को खूब शेयर करिए। अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिए। आपका सहयोग समर्थन लगातार मिल रहा है, इसके लिए बहुत बहुत आभार। नमस्कार।